नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपका स्वागत करता हूं proguide CS चैनल में। तो हम लोग देख रहे हैं microsoft office Word 2007। तो जो हमारा पिछला वीडियो लेक्चर था उसके अंदर हम लोगों ने जो ये सेव वाला ऑप्शन है इसको हम लोगों ने जो है तो अच्छे से कवर कर लिया था। और आज हम लोग देखने वाले हैं स्मार्ट आर्ट। अगर आपको सेव में कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके WhatsApp Telegram में भी पूछ सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं तो आता है यहाँ पे स्मार्ट आर्ट। स्मार्ट आर्ट देखते क्या होता है। स्मार्ट आर्ट होता है जैसे यहाँ पे देखिए कुछ हायरार्की बनी हुई डिजाइन है ये ये आपने बुक में देखा होगा कहीं साइंस में, स्कूल में आपने ये देखा होगा कहीं लाइफ साइकिल बनी होती है, स्कूल कॉलेज में ये बना होता है, कहीं ना कहीं हमें डिजाइन देखने को मिलता ही है। ठीक है, तो ये क्या होता है, किसी चीज़ को और अच्छे से एक्सप्लेन करने के काम आता है। अगर आप इसको अपने डॉक्यूमेंट को और इफेक्टिव या कहें तो और अच्छे समझाना चाहते हैं तो आप ये ज़रूर यूज करेंगे, तो इसलिए आपको समझना ज़रूरी है। ठीक है, तो चलिए हायरार्की देख लेते हैं। तो हायरार्की कैसे यहाँ पे हम लोग ये वाले ले लेते हैं और ओके। तो देखिए हमारा जो ये टेक्स्ट है यहाँ पे लिखने के लिए आ रहा है, ये हायरार्की मतलब एक डिज़ाइन बन चुका है। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, एक एक बॉक्स जोड़ने से अच्छा है आप यहाँ पे ये ले लिए हैं एक साथ। तो अब यहाँ पे हम लोग डिजाइनिंग कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक टेक्स्ट है मतलब मेन हेडिंग है, उसके अंदर ये सब हेडिंग है और इसके सब हेडिंग के अंदर भी बाकी हेडिंग आ रही है। तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हम लोगों ने जैसे पिछला वीडियो देखे थे उसमें हम लोगों ने computer पढ़ा हुआ है, तो computer से रिकॉर्डिंग देख लेते हैं। तो हम लोग लिखते हैं यहाँ पे computer, ठीक है, और computer जो है वो क्या है, इनपुट और आउटपुट डिवाइस की ये कंट्रोल करता है। तो हम लोग क्या करते हैं, इनपुट लिख देते हैं। तो computer जो है हमारा क्या करता है, इनपुट और आउटपुट डिवाइस को कंट्रोल करता है। तो आउटपुट लिख देते हैं O U T P U T, ठीक है। तो computer जो है उसके कुछ इनपुट डिवाइस होते हैं, कुछ आउटपुट डिवाइस होते हैं। तो हम लोग यहाँ पे इनपुट डिवाइस के अंदर लिख देते हैं। इनपुट डिवाइस कौन कौन से होते हैं, इनपुट हो गया जैसे keyboard, K U I U R D, keyboard हो गया, अब हुआ। फिर होता है माउस। ऐसे ही जो आउटपुट डिवाइस होता है वो क्या होता है, स्पीकर। अब देखिए यहाँ पे हमने तो लिख दिया, अब बाकी बचे नहीं यहाँ पे, तो हम लोग कैसे एंट्री करेंगे। तो इसके लिए होता है हम लोग इंसर्ट करते हैं। कैसे इंसर्ट करेंगे, हमारा जो माउस होता है उसमें हम लोग क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे। देखिए राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या आ रहा है, ऐड शेप। अब ऐड शेप हम लोग कहाँ करना चाहते हैं, आफ्टर मतलब बाद में, या फिर बिफोर मतलब पहले, ऊपर ऐड करना चाहते हैं मतलब एबव, ये बिलो मतलब उसके नीचे ऐड करना चाहते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, आफ्टर यूज करते हैं, इसके बाद ऐड करना है हमें, ये है इसके बाद ऐड करना है। तो हम लोग क्या करते हैं, इस ऐड सेव आफ्टर। तो देखिए आफ्टर हो चुका है। अब यहाँ पे हमें लिखना है, तो लिखने के लिए आप क्या करेंगे, माउस से राइट क्लिक करेंगे और एडिट टेक्स्ट में क्लिक कर देंगे। ठीक है, कैसे करेंगे, आपको राइट क्लिक करना है माउस से और एडिट टेक्स्ट में क्लिक करना है। तो अब हम लोग लिख देते हैं कि आउटपुट क्या है, monitor, M O N I T O R. ठीक है, तो ये मॉनिटर हमारा ऐड हो चुका है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जब भी आपको ज़रूरत हो तो आप राइट क्लिक करेंगे, ऐड कर लेंगे ऐसे। अगर बाई चांस हमें ऊपर चाहिए, यहाँ पे आउटपुट के ऊपर चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे, इंसर्ट एबव में क्लिक कर देंगे। देखिए आउटपुट के ऊपर आ चुका है।
अब मान लीजिए हमें कहाँ चाहिए कि इनपुट हो गया, आउटपुट हो गया, और यहाँ पे हम लोग एक प्रोसेस डालना चाहते हैं, तो क्या करेंगे यहाँ पे ऐड शेप और आफ्टर में कर देंगे। देखिए इसके बाद ऐड हो चुका है यहाँ पे। अब यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं प्रोसेस, तो प्रोसेस बहुत सारी होती है, ऐसे लिख सकते हैं कुछ भी। तो ये आप इसको प्रैक्टिस करेंगे। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती, कुछ समझ में नहीं आता कि जो शेप है वो कैसे ऐड करना है, तो आपको एक बार और हम बता देंगे। वैसे बहुत सरल है ये, आप एक बार करेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे बस ऐड शेप में जाना है, आपको जहाँ चाहिए ऊपर नीचे राइट लेफ्ट, एक बार प्रैक्टिस करेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो समझ में आया, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे ऐसे ही यहाँ पे भी लिखा हुआ है, आप यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं, जैसे सेलेक्ट करके और यहाँ पे तो ये हुआ। फिर आता है यहाँ पे क्रिएट ग्राफिक, इसे राइट टू लेफ्ट शिफ्ट भी कर सकते हैं, इसको इधर कर सकते हैं, इसको इधर भी कर सकते हैं। इसके लिए ये देखिए आउटपुट इधर चला गया, अरे सॉरी इनपुट इधर आ गया, आउटपुट इधर आ गया। ऐसे हम लोग वापस क्लिक कर देंगे तो इनपुट इधर आ गया, आउटपुट उधर चला गया। ये हो गया। इसको ये मेन यही यूज होता है, इनको आप यूज नहीं करेंगे तो बेनिफिट रहेगा, इसको यूज करने से आपको कुछ बेनिफिट या लाभ नहीं मिलेगा, ठीक है, इसलिए हम लोग इसको नहीं पढ़ रहे हैं। मेन हम लोग पढ़ने वाले इधर, तो इधर आता है लेआउट, यहाँ पे भी दिया हुआ है, पर लेआउट पता नहीं क्यों दिया है जब इधर भी दिया हुआ है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं लेआउट। लेआउट क्या होता है, आपने ये डिज़ाइन ले ली एग्जाम्पल के लिए, अब आपको ये नहीं पसंद आ रही, आपको कोई और डिज़ाइन पसंद आए तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हम ले लेते हैं ये तरह, दिख रहा है आपको, देखिए ये ले लिया हमने। तो इस तरीके से आपको जो भी, अगर पहले आपने ले लिया एग्जाम्पल के लिए, हमने क्या करा था, पहले ये वाला लिया था, अब हमें ये पसंद नहीं आ रहा था तो हमने क्या करा, ये वाला ले लिया। इसके अंदर भी हम ये बराबर एक्सप्लेन कर पा रहे हैं, तो ये हमें ठीक लग रहा है इसलिए हमने ये ले लिया। फिर आता है चेंज कलर। चेंज कलर में क्या होता है, जैसे हमने यहाँ पे लिया, अब इसका कलर जो है ब्लू और वाइट है, हम चाहते हैं कोई और कलर का होना चाहिए तो हम लोग ऐसा ले सकते हैं। देखिए ये मल्टी कलर का हो गया, और भी यहाँ पे है कुछ, तो ये हो गया। और फिर ये हो गया आपका कलर। फिर आता है यहाँ पे स्मार्ट आर्ट की जो स्टाइलें हैं, तो एक कलर तो हो गया और हम लोग इसका स्टाइल चेंज कर देते हैं। देखिए तो ये हमने ये वाला ले लिया। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, डिजाइनिंग कर सकते हैं। अगर आपको कुछ इफेक्टिव दिखाना है या थोड़ा आपको थ्री डी जैसे आपको चाहिए दिखा सकते हैं। आप बाई चांस आपने क्या कर दिया, डिजाइनिंग कर दिया, अब आपको पसंद नहीं आ रहा, जैसे कि कुछ इस तरीके से आपने ले लिया, अब आपको ये जो डिजाइनिंग करा है आपने वो आपको बिल्कुल पसंद नहीं आ रही, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे रीसेट ग्राफिक्स में कर देंगे। देखिए पूरा वापस से रीसेट हो चुका है जैसे हमने यहाँ पे लिया था लेआउट के अंदर। तो ये इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जो हमारी पिक्चर है या डिजाइन है उसको आप रीसेट कर सकते हैं ग्राफिक्स को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है यहाँ पे फॉर्मेट। तो ये हमारी ये शेप हमने सॉरी जो आर्ट ऐड करा हमने, तो इसी आर्ट को हम लोग क्या करते हैं और शेप दे सकते हैं, या तो फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, डिजाइनिंग कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हम लोग क्या करते हैं, पहले ये इसको सेलेक्ट करते हैं ये जो हमारा पहला टॉपिक, ये हमारा computer है, उसको हमने सेलेक्ट कर लिया। अब इसके अंदर हम लोग शेप को डिजाइन करेंगे। अगर आप टेबल का सेलेक्ट करेंगे तो पूरा काम नहीं है। देखिए पूरा आर्ट अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो ये काम नहीं करेगा जो शेप वाला ऑप्शन है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, किसी एक शेप को सेलेक्ट करना पड़ेगा। देखिए ये शेप जो है इनको बोलते हैं, जो ये बॉक्स बने इनको हम लोग शेप बोलते हैं। तो हमने क्या करा, computer वाला जो शेप है उसको सेलेक्ट कर लिया। अब इसके अंदर हम लोग इसका शेप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज शेप में जाएंगे। देखिए अगर हम इस तरीके से चाहें तो इस तरीके से ले सकते हैं, ऐसा चाहें तो ऐसा ले सकते हैं, ये चाहे तो ये ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, किसी भी जो डायग्राम बना है या जो शेप लगा हुआ है आप शेप चेंज कर सकते हैं यहाँ से। ठीक है, ये हो गया। ऐसे इसको भी कर लेते हैं। अब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ से शेप हो गया। अब बढ़ाना और घटाना, जैसे हमारा मेन हेडिंग पॉइंट है, हम लोग इसको बड़ा करना चाहते हैं तो लार्जर में क्लिक करेंगे और स्मॉलर में करेंगे तो भी हो जाएगा। इसको आप खींच के भी बड़ा कर सकते हैं ऐसा, आ, पर इसे एक घाटा होगा कि जैसे आपने यहाँ पे एक सिंगल था तब तो बढ़ा लिया, अब यहाँ पे क्या है दो है, अगर हम लोग खींच के बढ़ाएंगे तो हो सकता है कभी कभी ये ज़्यादा बड़ा हो गया, ये छोटा हो गया, कभी ये छोटा तो ये बड़ा। इसके लिए हम लोग ये वाला यूज करते हैं। अगर खींच के बड़ा करेंगे तो आपको यही भी घाटा होगा एक, और यहाँ से अगर करेंगे तो एक बेनिफिट होगा। आप जैसे यहाँ पर डबल क्लिक करें, दो बार बड़ा कर रहे हैं तो मैंने ये एक दो, तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे भी एक दो, तो अब दोनों का शेप जो है वो बराबर इक्वल पार्ट में बटा है। ठीक है, अगर हम लोग अपने से खींच खींच के बड़ा करेंगे तो क्या होगा, ये शेप का जो साइज़ है वो चेंज करने में हमें प्रॉब्लम आएगी, कोई बड़ा और छोटा हो जाएगा। ठीक है, तो इसलिए हम लोग ये वाला यूज कर रहे हैं। फिर आगे आता है शेप स्टाइल। तो स्टाइल क्या होती है, जैसे यहाँ पे मैंने बताया कि ये शेप है, उसके अंदर अगर आपको कोई चेंजेस करना है, जो डिज़ाइन है उसमें चेंज करना है तो वो स्टाइल है। तो देखते हैं यहाँ पे जैसे हम लोग करते हैं पहले computer के अंदर, तो यहाँ पे कुछ बने हुए हैं, आप उनका यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने ये यूज करा, ये हो गया। तो इस तरीके से आप चाहें तो जो बने हुए हैं उनका यूज़ कर सकते हैं, या फिर क्या कर सकते हैं यहाँ से अपने आप बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये बने हुए हैं ना, आप उनको अपने से बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं, जैसे ये शेप है, इसके अंदर हम लोग कुछ कलर फिल कर देते हैं। हमने क्या करा, कलर फिल करा रेड कलर, फिर उसके बाहर वाला जो कलर है जो ये है बाहर बाहर रहता है उसको हम लोग फिल करना चाहते हैं ब्लैक कलर से, और जो ब्लैक कलर है उसकी जो विड्थ है हम उसको बढ़ाना चाहते हैं। एक बार और करके देखते हैं। यहाँ पे शेप फिल के अंदर गए, हमने रेड कलर कर दिया, शेप का जो विड्थ है वो हमने थ्री पी टी कर दिया। इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, शेप की जो डिज़ाइन है वो चेंज कर सकते हैं। और चाहे तो एक बार और करके दे, ये ये है, इसके अंदर हम लोग और फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। जैसे कि फॉर्मेट में जाएंगे और ये से ये शेप का आउटलाइन चेंज करते हैं, सॉरी जो फिल कलर है वो चेंज करते हैं। तो इस बार हम लोग ले लेते हैं ग्रेडियंट कलर। ग्रेडियंट कलर क्या होते हैं, दो कलर मिक्स करके हम लोग एक कलर मतलब एक इमेज बनाते हैं, पिक्चर बनाते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे ये ग्रीन कलर दिया वो इसके ऊपर लग रहा है, या फिर हम लोग खुद से बना सकते हैं। तो हमने क्या करा, यहाँ पे क्लिक करा, हम्म, ये क्या खुल गया, चलिए हटाइए। ठीक है, तो ये हमारा इस तरीके से खुलेगा। एक बार और करके देखते हैं। शेप इफेक्ट में जाते हैं, फिल में जाते हैं, ग्रेडियंट में जाते हैं, मोर जनर, ये पता नहीं क्यों खुलता है। तो इस तरीके से आपके में खुलेगा। मेरे में पता नहीं कुछ प्रॉब्लम आ रही शायद, इस वजह से यहाँ पे इस तरीके से दो तीन बार में खुल रहा है ये क्लिक करने के बाद। तो यहाँ पे हम लोग कलर ले लेते हैं, प्रेजेंट कलर चाहिए हमें कुछ इस तरीके से। तो देखिए जैसे हमने यहाँ पे अप्लाई करा तो इसका कलर जो है वो चेंज हो चुका है। और भी हम लोग ग्रेडियंट कलर ले सकते हैं इस तरीके से, ये ले सकते हैं और क्लोज कर देंगे तो ये डिज़ाइन जो है अप्लाई हो जाएगी। तो ऐसे आप क्या कर सकते हैं, शेप को सेलेक्ट करेंगे तभी ये ऑप्शन आएगा। एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, जब भी हम लोग शेप को या आर्ट को सेलेक्ट करेंगे तभी ऑप्शन आएगा। ये देखिए, अगर आपने कोई भी आर्ट सेलेक्ट नहीं करा है तो स्मार्ट आर्ट टूल वाला ऑप्शन ही नहीं आएगा और यहाँ पे आपको फॉर्मेट और डिज़ाइन नहीं मिलेगी, क्योंकि जैसे हम लोगों ने सब में टेबल में पढ़ा है, पिक्चर में पढ़ा है, हर जगह पढ़ा है, तो वहाँ पे यही हो रहा था। हम लोग जब भी कोई भी डिजाइनिंग या आर्ट अप्लाई कर रहे थे तो क्या कर रहे थे, यहाँ पे जो हमारी डिज़ाइन है उसको हम लोग सेलेक्ट कर रहे थे, इसलिए ये काम करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे शेप आउटलाइन समझ में आया होगा। आउटलाइन क्या होती है, जो हमारी पिक्चर है उसके बाहर का जो शेप है उसको आउटलाइन बोलते हैं, जो अंदर का कलर है उसको शेप फिल बोलते हैं। फिर आता है शेप इफेक्ट। इफेक्ट आप लगा सकते हैं, जैसे यहाँ पे घुमा हुआ, यहाँ पे ये देखिए कीबोर्ड को हमने इधर घुमा दिया। ठीक है, ऐसे आप जैसे चाहें इसको डिजाइनिंग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे इफेक्ट है ये थ्री डी रोटेशन, ये ऐसे इसको भी आप लगा सकते हैं। यहाँ पे आप यूज़ करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, जैसे हम लोग पिक्चर या इमेज में अप्लाई करते थे। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। ये हो गई डिजाइनिंग। अब देखिए यहाँ पे हमने बहुत सारी डिजाइनिंग अप्लाई कर दी। अब हमें पसंद नहीं आ रहा, हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे जो हमारा शेप है, डिजाइन में जाएंगे और यहाँ पे रीसेट ग्राफिक लिखा हुआ है। कैसे करेंगे, यहाँ पे हमारा जो शेप है या आर्ट है उसको हम लोग सेलेक्ट करेंगे और क्या करेंगे, रीसेट ग्राफिक्स में क्लिक कर देंगे। तो मैंने क्या करा, रीसेट ग्राफिक में क्लिक करा, देखिए पूरा जो डिजाइन था फिर से पूरा रीसेट हो चुका है, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था। फिर आता है, फिर आगे बढ़ते हैं फॉर्मेटिंग में। फॉर्मेटिंग में देखिए यहाँ पे आ रहा है फिर word art style. Word art style क्या होता है, जैसे यहाँ पे इसके अंदर कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ, इसके अंदर आपकी डिजाइनिंग चेंज करना चाहते हैं कुछ अलग तरीके से, तो हम लोग यहाँ से कर सकते हैं। जो टेक्स्ट है उसकी डिजाइनिंग चेंज होगी। यहाँ से क्या हो रहा था, हमारा जो शेप है उसकी डिजाइन चेंज हो रही थी। शेप स्टाइल इसीलिए दिया हुआ है। यहाँ पे क्या आ रहा है, वर्ड आर्ट स्टाइल, जो हमारा जो वर्ड है टेक्स्ट लिखा हुआ उस पर हम लोग अप्लाई करना चाहते हैं। तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा आपको कुछ, जो मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ ऑटोमेटिक वहाँ पे चेंज हो रहा है। तो ये कहाँ पे अप्लाई हो रहा है, ये हमारे जो शेप के अंदर जो टेक्स्ट लिखा है उस पर अप्लाई हो रहा है। अब आप चाहें तो इसको खुद से भी बना सकते हैं, जैसे कि एक बार इसको भी कर ही देते। अब मान लीजिए हमें इसको जो कलर है यहाँ पे जो दिए हुए हैं यहाँ पे इतने सारे, ये हमें पसंद नहीं आ रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे टेक्स्ट फिल के अंदर जाएंगे और यहाँ पे देखिए, ठीक है, जैसा हमें ठीक लगेगा हम लोग वही कलर ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये टेक्स्ट फिल कलर हो गया।
फिर आता है text outline colour. Outline colour क्या होता है, जैसे हमारा ये टेक्स्ट है, ठीक है, इसको हम लोग थोड़ा बड़ा कर लेते हैं ताकि और अच्छे समझ में ये हो गया बड़ा। तो अब इसके अंदर जो शेप फिल कलर था तो क्या हुआ, हमने रेड कलर ले लिया। जैसे हम लोग शेप फिल कलर था तो शेप में करते थे तो कलर चेंज हो जाता शेप का। ऐसे ये लोग क्या दे रहे हैं, टेक्स्ट फिल। तो टेक्स्ट फिल क्या होता है कि जो हमारा टेक्स्ट है उसके अंदर का जो कलर है वो फिल होना चाहिए। किस कलर का, रेड कलर का। आउटलाइन कलर हम लोग दे देते हैं ये ब्लैक कलर, ठीक है। तो हमारी जो माउस का कलर है वो कैसे हो गया, अंदर का जो कलर है वो रेड है और बाहर कलर ब्लैक है। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आप किसी के अंदर भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये हो गया। और फिर आगे आता है इसके टेक्स्ट फिल कलर हो गया, आउटलाइन कलर हो गया। आप इन सबको यूज करेंगे तो आपको बहुत सरल महसूस होगा। अभी आप देख रहे होंगे तो हो सकता है कि कठिन लगे कि क्या है ये, फालतू का काम है, पर आप इसको यूज करेंगे तो आपको और अच्छे समझ में आएगा और सरल लगेगा आपको। डिजाइनिंग जो करेंगे ना आप तो और बेनिफिट मिलेगा और इसका और आप अच्छे समझ जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे आता है टेक्स्ट इफेक्ट। टेक्स्ट इफेक्ट क्या है, जैसे हम लोगों ने अभी शेप इफेक्ट में क्या करते थे, शेप को देख रहे थे ऐसे घुमा घुमा के यहाँ से टू डी थ्री डी लगा लगा के, है ना। तो हम लोग ऐसे क्या कर सकते हैं, जो हमारा टेक्स्ट लिखा उसके अंदर हम लोग डिजाइनिंग अप्लाई कर सकते हैं। जैसे टेक्स्ट इफेक्ट में गए और हम लोग इसको अप्लाई कर देते हैं कुछ इस तरीके से। देखिए घूम गया अंदर का टेक्स्ट। अगर आप नहीं लगाना चाहते तो थ्री डी रोटेशन देखिए यहाँ पे नन लिखा है, इस पर भी लगा सकते हैं, नन में पूरा हटा जाएगा। रिफ्लेक्शन हो गया, शेडो हो गया, ये सब आप अप्लाई कर सकते हैं यहाँ से। तो ये क्या हो रहा था, हमारा टेक्स्ट इफेक्ट में जाके हम लोग टेक्स्ट की जो इफेक्ट है वो लगा रहा है। देखिए यहाँ पे ये सर्कुलर बना हुआ है, है ना। तो आप जैसा डिजाइनिंग आपकी रिक्वायरमेंट है उस तरीके से आप यहाँ पे टेक्स्ट इफेक्ट में लगा सकते हैं। फिर आता है अरेंज। अरेंज में क्या होता है, आप जैसे हम लोग इसको जो हमारा शेप है, ये टेबल है, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। अब देखिए हम लोग क्या करना चाहते हैं, इसको इधर राइट लेफ्ट सेंटर में कहीं भी अरेंज करना चाहते हैं तो आप आराम से कर सकते हैं। पोजीशन में जाके राइट लेफ्ट सेंटर डाउन, ये देखिए सेंटर में हमने कर दिया। अब यहाँ पे जो हमारा शेप है वो कहाँ गया है, पेज जो है उसके बिल्कुल सेंटर में आ गया। ऐसे हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको पोजीशन कर सकते हैं राइट लेफ्ट ऊपर नीचे, ठीक है। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। और फिर आता है यहाँ पे टेक्स्ट मैपिंग। टेक्स्ट मैपिंग हम लोगों ने जैसे पिक्चर में पढ़ा था, कुछ टेक्स्ट लिखा होता है, उस टेक्स्ट के अंदर अगर हमें शेप के हिसाब से अगर टेक्स्ट को अरेंज करना है तो हम लोग आराम से कर सकते हैं। तो ये आप अगर पिक्चर वाला वीडियो नहीं देखें उसमें हमने बताया है। अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम आए तो हमें बताइएगा, तो हम लोग आपको दोबारा बता देंगे। चलिए हम लोग फिर भी कोशिश करते हैं एक बार इसको कंट्रोल एक्स से यहाँ से लेते हैं और जो हमने पहले फाइल बनाई है उसको ओपन करते हैं।
चलिए यहाँ पे लगा के देखते हैं, यहाँ पे हमने क्या करा, कंट्रोल बी, इसको हम लोग हटा लेते हैं। ये अब देखिए जो हमारा शेप है, सॉरी, ये जो हमारा शेप है इसको हम लोग इधर उधर ले जाएंगे तो हमारा जो टेक्स्ट है वो शिफ्ट हो रहा है, हो रहा है ना। ये देखिए अभी हम लोग इसको अगर फॉर्मेट में ले जाके अगर हम लोग यहाँ पे टेक्स्ट रैपिंग देखना था मेन, तो पोजीशन तो मैंने बता दिया था, इधर उधर जो आप करना चाहते हैं। टेक्स्ट रैपिंग क्या होता है, जैसे आप स्क्वायर करेंगे, टाइट में करेंगे तो ये बिल्कुल जहाँ जहाँ हमारी डिजाइन है वहाँ छोड़ के बाकी आ जाएगा, टेक्स्ट लिख के आ जाएगा। और ऐसे ही आप लोग क्या कर सकते हैं यहाँ से, अगर आपको इधर नहीं चाहिए, आपको केवल यही बस चाहिए, तो आप क्या करेंगे, टेक्स्ट रैपिंग में जाके आ, इसको हम लोग करेंगे थॉट टॉप एंड बॉटम ऐसे, तो ये पूरा ऊपर और नीचे का जो टेक्स्ट है वो शिफ्ट हो जाएगा, हमारा जो इमेज है वो खाली हो जाएगी। और देख लेते हैं टेक्स्ट रैपिंग थ्रॉट में कर देंगे तो क्या होगा कि जो हमारा पिक्चर है वो सेम टू सेम ऐसे शिफ्ट हो जाएगी, जैसे हम लोग क्या कर रहे थे टाइट में। कहाँ गया अरेंज टेक्स्ट रैपिंग। और ऐसे ही आप क्या कर सकते हैं, बिहाइंड टेक्स्ट मतलब टेक्स्ट के पीछे चला जाए। फिर ऐसे आप क्या कर सकते हैं, in front of text, text के सामने आ जाए। तो ये सब हम लोगों ने पहले भी देख लिया है, आप चाहें तो यूज कर सकते हैं इसको। ऐसे ही लेफ्ट राइट सेंटर अलाइनमेंट भी यूज कर सकते हैं, आप कहीं भी शिफ्ट कर सकते हैं टॉप, ठीक है। ये हमारा बेसिक था इसलिए हम लोगों ने ये देख लिया। फिर आता है ऐसे साइज, तो साइज आप बड़ा छोटा करना चाहें तो आप यहाँ से जाके ऐसे थोड़ा थोड़ा बढ़ाना चाहते हैं, ये देखिए ऊपर की हाइट बढ़ रही है, ऐसे विड्थ बढ़ रही है, ठीक है। आपको दिख रहा होगा कि हमारा जो शेप है उसके अंदर ऐसा बढ़ रहा है। अरेंज में जाके हम लोग इसको टाइट कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम लोग इसको बड़ा करना चाहते हैं, यहाँ से ऐसा ये बड़ा हो रहा है, ये हाइट और विड्थ। या फिर आप क्या कर सकते हैं, इसको डायरेक्ट क्लिक करके इसके कोने में देखिए यहाँ से आप खींच खींच के भी बड़ा कर सकते हैं। तो ये काफ़ी आपको कचरा दिख रहा होगा, पर आप अगर बनाएंगे बढ़िया एक कोई डॉक्यूमेंट बनाएंगे किसी फाइल या इमेज या पिक्चर में देख के, तो ये आपको काफ़ी अच्छा बना हुआ दिखेगा, ठीक है। तो ये अभी हमारा आज जो है तो ये हमारा जो स्मार्ट आर्ट है वो कवर होता है, ठीक है, कंप्लीट होता है। अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम हो, कोई क्वेश्चन हो, कुछ समझ में ना आए तो हमें कमेंट करके WhatsApp, Telegram जहाँ चाहें आप पूछ सकते हैं, हम आपको सोल्यूशन ज़रूर देंगे, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, और कोई क्वेश्चन या सवाल सुझाव हो तो आप हमें कमेंट करके WhatsApp Telegram में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।